दुनिया के सबसे उंचे राश्चे ध्वजों में से एक कुरुक्षेत्र के विश्व प्रसिद ब्रह्म सरोवर में फेराय जाने वाला तरंगा कभी देश की आनबान और शान का प्रतीक माना जाता था इस विशाल काय ध्वज दंड की स्थापना तरंगे को जंजन के हातों में पहुचाने वाले पूर्शांसर्श्वी नवीन जिंदल की कोशिशों से मुम्किन होई थी लेकिन कुरुक्षेत्र विकास बोड की सुस्ती के चलते अब वहां आम दिनों में तरंगा फैराना उचे ध्वज दंडो में से एक इस दंड पर तुरंगा फैराने में नाकाम साबित हो रहा है। बोड की इस उदासिंता से यहां आने वाले टूरिस्ट और शधालों के साथ साथ यहां के लोगों को भी मायूसी हो रही है। कुरुक शेत्र विकास बोड के सीईओ का कहना है कि अभी अभी पदभार सम्हालने की चलते इस बारे में उन्हें ज्यादा जानकारी नहीं है। एक बार मैं थोड़ा खुद जान जाओं की मामला क्या है लेकिन यह है कि हम अपनी तरफ से पुरा प्रयास करेने की जो प्रथा थी उसको हम बरकरा राकने हैं। ततकालिन शेत्री सांसद और फ्लैक फाउंडेशन आफ इंडिया के अध्यक्ष शुरी नवीन जिंदल की पहल पर आठ फरवरी 2011 को कुरुक शेत्र के ब्रहम सरोवर के बीचों बीच इस विशाल का एध्वज दंड पर तिरंगा फेराया गया था। जिसे बाद में कुरुक शेत्र विकास बोर्ड के सुपूर्ट कर दिया गया। देश भर से लोग यहां आकर तिरंगे को सलाम करने में फक्र महसूस किया करते थे। इंडिया।